Hello everyone, मेरा नाम राजीव है एंड JavaScript सीरीज के इस वीडियोस में हम बात करने वाले हैं वैल्यूज एंड Variables के बारे में। वैल्यूज एंड Variables, ये दोनों ही टॉपिक बहुत बेसिक हैं बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आने वाले सारे वीडियोस के लिए और इवन आपके पूरे JavaScript जर्नी के लिए, राइट। सो सबसे पहले हम बात करते हैं कि JavaScript में वैल्यूज़ क्या होता है। सो JavaScript में टोटल छह तरह की वैल्यूज़ हैं। जैसे सपोज आपने डबल कोटेशन में कुछ लिखा, जैसे हेलो, तो ये भी क्या है, एक वैल्यू है। इस वैल्यू को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं स्ट्रिंग। ओके, सो पहला तरह का वैल्यू हमारा JavaScript में स्ट्रिंग है। सेकंड है इंटीजर, यानी ऐसे नंबर जिसमें पॉइंट ना हो, जैसे 76, ये क्या है, एक नंबर है, राइट, जिसमें कोई पॉइंट नहीं है, तो इसको क्या बोलेंगे हम, ये कौन सी वैल्यू है, इंटीजर वैल्यू। उसी तरीके से नेक्स्ट है हमारा इंटीजर के बाद फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स, यानी कोई भी नंबर जिसमें पॉइंट हो, जैसे 9.4 और कोई भी नंबर ले लो जिसमें पॉइंट हो, उसको क्या हम बोलते हैं, फ्लोटिंग नंबर्स। सो ये भी हमारा एक तरह का फ्लोटिंग नंबर्स। अगर स्पेलिंग कहीं मिस्टेक है तो उसके लिए सॉरी, उसको आप सही कर लेना। ओके, देन नेक्स्ट है हमारा बुलियन वैल्यू। तो JavaScript में दो ही बुलियन वैल्यू होता है, पहला ट्रू एंड दूसरा फॉल्स, राइट। इसको हम क्या बोलते हैं, boolean value, boolean value, right. And boolean value के बाद हमारा नेक्स्ट आता है एरे और ऑब्जेक्ट। एरे हम कैसे बनाते हैं, डबल कोटेशन, इसके अंदर कोई भी अगर एलिमेंट है, जैसे थ्री हो गया, ट्रू हो गया, आप स्ट्रिंग भी दे सकते हो, हेलो, ए ब्रैकेट ओपन क्लोज के अंदर हम जो भी लिखते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, एरे बोलते हैं, राइट। और एरे के बाद हमारा जो लास्ट है लिटरल यानी वैल्यू, उसको हम क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट, जो हम करली ब्रेसेस में बनाते हैं। तो जो हमारा ऑब्जेक्ट है और एरे है उसकी बात हम अलग से करेंगे, बाद में उसकी हम बात करेंगे। अभी हम इन चारों को देखते हैं, कौन कौन सा। सबसे पहला स्ट्रिंग जो डबल कोटेशन या सिंगल कोटेशन में लिखते हैं, दूसरा इंटीजर मतलब ऐसे नंबर्स जिसमें पॉइंट ना हो, तीसरा फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स मतलब ऐसे नंबर्स यानी जिसमें पॉइंट हो, एंड फोर्थ ट्रू फॉल्स यानी बुलियन वैल्यू, राइट। इसको हम लिटरल भी बोलते हैं, याद रखना। सो, अब कोई भी एक वैल्यू लेते हैं, जैसे आ, मैं ले लेता हूं राजीव, जो मेरा नाम है, राइट। हमारी एक वैल्यू है और ये कौन सी वैल्यू है, डबल कोटेशन में लिखी है इसलिए स्ट्रिंग है। इवन सिंगल कोटेशन में भी कोई वैल्यू लिखी है जैसे हेलो, ये भी स्ट्रिंग है, ठीक है। अब मल्टीपल वर्ड भी इसमें लिख सकते हैं, हेलो हाउ आर यू, हम पूरा सेंटेंस भी फ्रेम कर सकते हैं डबल कोटेशन या सिंगल कोटेशन के अंदर। अब सपोज अगर इस वैल्यू को हमें कंसोल करना है यानी ब्राउजर के कंसोल में देखना है तो क्या करेंगे, तो JavaScript में इंस्ट्रक्शन देंगे उसके लिए हम console dot log parenthesis open and then parenthesis close. File को सेव कर लेते हैं और फिर इस फाइल को कैसे HTML file में एम्बेड करेंगे यहाँ पे बॉडी के अंदर मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगर नहीं पता तो जाके इस सीरीज के पुराने वीडियोस देख लो, और अगर पहले से आता है तो बहुत अच्छी बात है। तो अब लाइव सर्वर से इस वेब पेज को हम रन करेंगे। लाइव सर्वर यहाँ से एक्सटेंशंस में जाके सर्च करोगे लाइव सर्वर, इंस्टॉल कर लेना। राइट क्लिक करो HTML file पे, ओपन लाइव सर्वर, और ये हमारा ब्राउजर ओपन हो गया, राइट। अब इसके कंसोल में चलते हैं। कंसोल में कैसे चलेंगे? अब ये सोच रहे होगे ग्रीन कलर कैसे आ रहा है, तो ये मैंने CSS स्टाइलिंग दी हुई है, पुराने वीडियोज में मैंने ये सब बताया है। तो क्लिक करते हैं, इंस्पेक्ट में चलते हैं हम, आ गए। अब कंसोल में चलते हैं, ये देखो राजीव हमारा आउटपुट आ गया। सो, कोई भी और वैल्यू लेते हैं, जैसे मैं एक वैल्यू ले लेता हूं और 88, इसको हमें कंसोल में प्रिंट करना है, तो कैसे करेंगे? कंसोल कंसोल डॉट लॉग और इसके अंदर क्या लिख देंगे 88। सो सेव करते हैं फाइल को, ये देखो अपडेट हो गया, राजीव 88 दोनों आउटपुट आ गया, ठीक है। को, कोई बुलियन वैल्यू लेते हैं जैसे ट्रू, सो कंसोल डॉट लॉग और इसके अंदर मैं दे देता हूं T R U E true, right. T lower case में होगा ट्रू और फॉल्स का, बुलियन वैल्यू बेसिकली ट्रू और फॉल्स दोनों कीवर्ड्स हैं, लोअर केस में होते हैं। देखो आ गया। और कोई भी वैल्यू ले लो, अगर सपोज uh, हमारा फोर्थ क्या था, पॉइंट वाला कोई भी ना, floating point, so console dot log. अब जैसे मैं ले लेता हूं 87.098, सेव करते हैं, देखो आ गया। अब दो और मैंने क्या बताया था, एरे और ऑब्जेक्ट। तो एरे कैसे फॉर्म करते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो भी वैल्यूज लिखनी हो। जैसे मान लो हमें मल्टीपल वैल्यूज, एक, एक स्टूडेंट है जिसके चार सब्जेक्ट का मार्क्स स्टोर करना है। पहले सब्जेक्ट का मार्क्स है 65.9, दूसरे सब्जेक्ट का मार्क्स है 12.4, थर्ड सब्जेक्ट का मार्क्स है 67.45, फोर्थ सब्जेक्ट का मार्क्स है 34.8, ओके। और एक बुलियन वैल्यू स्टोर करनी है कि क्या स्टूडेंट फेल है या पास है, तो पास है तो उसके लिए ट्रू, तो यहाँ पे ट्रू। स्टूडेंट नेम भी स्टोर करना है, तो नेम तो डबल कोटेशन या सिंगल कोटेशन में लिखेंगे, तो मैं नेम लिख देता हूं अनुज। अब ये सारे वैल्यूज मैंने कहां लिखा है, ब्रैकेट के अंदर, तो ये पूरा का पूरा क्या होगा हमारा, एरे हो गया। एरे मतलब क्या, लिस्ट ऑफ वैल्यूज जिसमें मल्टीपल वैल्यूज हो। अब हम चाहें तो इसको वेरिएबल में किसी स्टोर कर सकते हैं, जैसे माई एरे। मैं अभी variables के बारे में बात करूंगा, अभी रहने देता हूं। अभी मैं इसको डायरेक्ट कंसोल कर देता हूं, सीधे मैं कंसोल डॉट लॉग में लिख देता हूं, तो कंसोल डॉट लॉग पैरेंथेसिस ओपन एंड बिल्कुल लास्ट में जहां पे एरे क्लोज हो रहा है वहां पे हम फिर पैरेंथेसिस को क्लोज कर देंगे। सेव करते हैं, देखो आउटपुट आ गया हमारा। इसी तरीके से हम ऑब्जेक्ट भी फॉर्म कर सकते हैं, बट ऑब्जेक्ट के बारे में हम बात आने वाले वीडियोस में करेंगे। तो ये हमारे वैल्यूज थे। आई होप values क्लियर हो गया होगा क्या होता है। जैसे सेवन एक वैल्यू है, इंटीजर वैल्यू, कोई पॉइंट में नंबर लिखा है तो फ्लोटिंग वैल्यू है, डबल कोटेशन में लिखा है तो स्ट्रिंग वैल्यू है, अगर ट्रू लिखा है तो बुलियन वैल्यू है, राइट। अब बात करते हैं Variables की। तो पहले मैं ये सारा कमेंट में कर देता हूं। ओके, तो Variables क्या होते हैं? अब किसी भी वैल्यू को अगर सपोज हमें बार बार यूज करना है अपने प्रोग्राम में, तो हम उसको एक वेरिएबल में स्टोर करके रख लेते हैं जाके, ताकि उसको मल्टीपल टाइम हम यूज कर सकें। सपोज हम कोई मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं जहां पे जो पाई की वैल्यू है यानी कि 3.1414, इसको बार बार हमें यूज करना है, तो हम क्या कर सकते हैं, एक वेरिएबल ले सकते हैं। वेरिएबल का नाम कुछ भी ले लो, मैं ले लेता हूं पाई, पूरा अपर केस में, लोअर केस में भी ले सकते हैं। अब ये 3.1414 कहां स्टोर हो गया? हमारे कंप्यूटर में, कंप्यूटर की मेमोरी पे स्टोर हो गया, जिसका लोकेशन क्या है, जिसको रिप्रेजेंट कौन कर रहा है, पी आई। तो पी आई क्या है? हमारे कंप्यूटर की मेमोरी पे एक स्पेस, एक जगह का नाम है पी आई, जिसके अंदर हमने क्या स्टोर कर दिया है, 3.1414। अब इसको आप ऐसे समझो जैसे आपके घर का एड्रेस है 153F, राइट। आप कानपुर में राजेंद्र विहार कॉलोनी में 153F में रहते हो, तो 150 153F में कोई भी जाएगा तो हमेशा आप वहां पे मिलोगे। तो उसी तरह जो हमारे कंप्यूटर का मेमोरी है, ऐसे मान लो जिस एड्रेस पे 3.1414 को हमने स्टोर किया है उसका नाम क्या है उस जगह का, PI। तो जब भी आप PI को एक्सेस करोगे क्या प्रिंट करेगा, क्या वैल्यू हमें मिलेगी, 3.1414। तो अब देखो अगर हम कंसोल करते हैं, console dot log P I, save करते हैं, ये देखो यहाँ पे क्या आ गया, 3.1414। अब मान लो हमें सपोज हमें सर्कल का एरिया निकालना है जिसका रेडियस है 2.5, तो चलो रेडियस को भी एक वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं, एक वेरिएबल ले लेते हैं आर और इसमें रेडियस स्टोर कर लेते हैं हम 2.5। अब हमें सर्कल का एरिया निकालना है, तो एक कंसोल मैं यहाँ से हटा देता हूँ और इसको मैं नीचे लिख लेता हूँ। अब सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, राइट। तो पाई की वैल्यू किसमें है, हमने पाई वेरिएबल में रखा है, so P I then into into R square ना, so R again into again R. अब यहां पे होगा कि आप सोच रहे हो यार कंसोल डॉट लॉग में मैंने इतनी वैल्यूज दे दी है, तो होगा क्या, ये पूरा वैल्यूज मल्टीप्लाई होके एक सिंगल वैल्यू बन जाएगा और कंसोल डॉट लॉग उसको प्रिंट कर देगा। तो सेव करते हैं, ये देखो हमारा 19.63375 एरिया आ गया। आप चाहो तो इसको भी किसी वेरिएबल में स्टोर कर सकते हो।
सो मैं यहाँ से कट कर लेता हूँ और ऊपर मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ एरिया, और इसमें मैं इस वैल्यूज को स्टोर कर लेता हूँ और फिर यहाँ कंसोल डॉट लॉग में क्या लिख दो, एरिया, राइट। इस तरीके से भी हम कर सकते हैं, ठीक है। सो आई होप क्लियर हो गया होगा Variables क्या होते हैं। Variables बेसिकली हमारा जो कंप्यूटर का, अब देखो जो भी डेटा है, जैसे 2.5 हो गया, ट्रू हो गया, कोई स्ट्रिंग वैल्यू हो गई, जो भी हम प्रोग्राम में यूज कर रहे हैं वो फाइनली स्टोर कहाँ पे होता है, हमारे कंप्यूटर की मेमोरी पे होता है, ठीक है। तो अगर कोई भी हम वेरिएबल लेते हैं तो उसके अंदर कोई हम वैल्यू स्टोर करते हैं तो वेरिएबल क्या करता है, कंप्यूटर की मेमोरी पे किसी पर्टिकुलर जगह को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। और अगर आर किसी, मान लो मेमोरी पे आर किसी पर्टिकुलर जगह को रिप्रेजेंट कर रहा है और आर में अगर मैंने 2.5 स्टोर किया है तो आर तो 2.5 उस पर्टिकुलर जगह पे जाके स्टोर हो जाएगा जिसको कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, आर रिप्रेजेंट कर रहा है। मतलब सपोज आप मुंबई में नए नए गए, आपने बिल्डर से बिल्डर से घर खरीदने गए, आपने घर नहीं देखा, जिस घर बहुत सस्ता था, आपने बिल्डर को पैसा दे दिया और वो बोला कि पूनम विहार कॉलोनी में चले जाओ और वहां पे 167 ए फ्लैट नंबर तुम्हारा है, तो उसने आपको एड्रेस बता दिया जो उस लोकेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। मुंबई को आप मेमोरी मान लो, आप गए उस एड्रेस पे और आपने वहां रहना शुरू कर दिया। तो 2.5 हमारा जो है वैल्यू है, ठीक है, और आर क्या है, हमारे मेमोरी का एक तरीके से एड्रेस है उस जगह का जहां पे 2.5 स्टोर होगा। आई होप क्लियर हो गया। और ये जो मैंने लिखा है आर असाइन 2.5, इसी को हम बोलते हैं वेरिएबल डिक्लेरेशन। जब किसी वेरिएबल में हम वैल्यू लेते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं, वेरिएबल डिक्लेरेशन। अब आप चाहो तो इस वेरिएबल के पहले जावा में कीवर्ड है let नाम का, let, इसका यूज कर सकते हो, ठीक है। Let क्या है, एक कीवर्ड है जिसकी हेल्प से हम वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, राइट। अब हम बिना let के भी कर सकते हैं, बट वो पुराने JavaScript में होता था। अब जो मॉडर्न JavaScript में आया है उसमें let और const दो कीवर्ड का यूज होता है। ये दोनों क्यों यूज होते हैं, दोनों अलग-अलग क्यों हैं, ये हम आने वाले वीडियोस में बात करेंगे, राइट। सो अभी अब आने वाले वीडियोस में जो भी वेरिएबल लोगे उसके पहले क्या लिखोगे, let, let r assign 2.5। और ये जो एरिया मैंने लिया है इसके पहले भी मैं let का यूज कर लेता हूं, let area assign with this. Save करते हैं, ये देखो वैल्यू हमारी आ गई। सो आई होप क्लियर हो गया होगा Variables हम JavaScript में कैसे लेते हैं, Variables को कैसे डिक्लेयर करते हैं, उनके अंदर वैल्यूज कैसे स्टोर करते हैं, right. So thank you for watching this video. और इस सीरीज के मैंने और भी वीडियोस बनाए हैं, जाके उसको स्टार्टिंग से देखो। कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट में बताओ। वीडियो को अगर अच्छा लगा तो शेयर करो, लाइक करो। Thank you.